जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण बहुत ही जल्द लगने वाला है। ये चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन लगेगा। दोस्तों, 8 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। ऐसे में इस सूर्य ग्रहण से जुड़ी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, जैसे कि 8 अप्रैल का सूर्य ग्रहण कितने बजे लगेगा, ग्रहण कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, क्या इस सूर्य ग्रहण का Sutak काल लगेगा या नहीं, क्या ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत के अलावा और किन-किन देशों में ये सूर्य ग्रहण देखा जा सकेगा, इसके अलावा इस सूर्य ग्रहण के समय क्या नियमों का पालन करना होगा या नहीं, इसके अलावा गर्भवती को कौन-कौन सी सावधानी रखनी चाहिए, इसके बारे में भी इस वीडियो में जानकारी दूंगी, इसलिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, 8 अप्रैल को चैत्र अमावस्या के दिन साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा और इस दिन सोमवार का दिन होने की वजह से इस दिन सोमवती अमावस्या का संयोग भी बन रहा है। दोस्तों, सोमवती अमावस्या का हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व होता है। ऐसे में इस दिन ग्रहण लगने के कारण इस दिन का महत्व और भी बढ़ गया है। दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण बेहद ही खास होने वाला है। इसका प्रभाव राशियों पर भी पड़ेगा। ज्योतिष के अनुसार सूर्य ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। इस दौरान कई कार्यों को करना वर्जित बताया गया है। आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देते हैं, जिस वजह से इसका असर हर मानव जीवन पर पड़ता है। आपको बता दें कि 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण एक खग्रास सूर्य ग्रहण है, यानी ये पूर्ण सूर्य ग्रहण है। इसमें चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से ढकेगा और कुछ समय के लिए अंधेरा छा जाएगा। और बात करें 8 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण के समय की, तो भारतीय समय के अनुसार इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत 8 अप्रैल की रात नौ बजकर बारह मिनट पर हो जाएगी और खग्रास का प्रारंभ रात दस बजकर दस मिनट पर होगा और ग्रहण का मध्यकाल रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर रहेगा।
वहीं खग्रास की समाप्ति देर रात एक बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएगी और ग्रहण की समाप्ति देर रात दो बजकर बाईस मिनट पर होगी। दोस्तों, खग्रास की कुल अवधि चार घंटा पच्चीस मिनट की है। वहीं पूर्ण सूर्य ग्रहण की अवधि लगभग पाँच घंटा दस मिनट की है। ये एक बहुत ही लंबा सूर्य ग्रहण है जो कि उत्तरी दक्षिणी America, Greenland, Iceland, Azores, Antigua, Barbuda, Belize, British Virgin, Iceland, Canada, Colombia, Costa Rica, Cuba, Dominica, Guatemala, Haiti, Honduras, Jamaica, Mexico, Panama, Netherland, Ireland, रूस, स्पेन और आर्कटिक में दिखाई देगा। हालांकि 8 अप्रैल का सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जिस समय ये सूर्य ग्रहण घटित होगा उस समय भारत में रात होगी। ये सूर्य ग्रहण सिर्फ विदेशों में दिखाई दे रहा है, जिस वजह से इसका सूतक काल भी भारत में माना नहीं जाएगा, क्योंकि जिस स्थान पर ग्रहण की दृश्यता होती है वहीं पर सूतक काल मान्य होता है। सूतक काल अशुभ समय होता है, जिस समय कुछ कार्यों को करना वर्जित बताया गया है। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा, इसीलिए भारत में सूतक के नियमों का पालन करने की भी आवश्यकता नहीं होगी। हालांकि जिन देशों में ये सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है वहां पर इस सूर्य ग्रहण के सूतक की शुरुआत सूर्य ग्रहण शुरू होने के ठीक 12 घंटे पहले हो जाएगी और सूतक काल की समाप्ति सूर्य ग्रहण के साथ ही हो जाएगी। चलिए अब जानते हैं कि भारत में रहने वाले लोगों को इस सूर्य ग्रहण के नियमों का पालन करने की आवश्यकता होगी या नहीं। तो दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, जिस वजह से सूतक के नियमों का पालन भारत में नहीं किया जाएगा। हमारे शास्त्रों में ये नियम है कि जहाँ पर ग्रहण दृश्य नहीं होता है वहाँ पर ग्रहण के नियमों का पालन करना कंपलसरी नहीं होता है। इसीलिए भारत में रहने वाले लोगों को इस सूर्य ग्रहण की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। उन्हें सूतक व ग्रहण के नियमों का पालन करना कंपलसरी नहीं होगा। लेकिन बहुत से लोग हर तरह के ग्रहण का विचार करते हैं, क्योंकि मान्यता है कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देते हैं और ग्रहण के दौरान वातावरण में भी निगेटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसका असर हर जीवन पर, हर जाति पर और हर राशि पर भी पड़ता है। इसीलिए सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत से लोग हर तरह के ग्रहण में नियमों का पालन करने की हिदायत देते हैं। तो जो लोग भी सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से नियमों का पालन करना चाहते हैं तो वह लोग नियमों का पालन कर सकते हैं।
चलिए अब जानते हैं कि सूर्य ग्रहण के दौरान किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कौन-कौन सी सावधानियां जो सूर्य ग्रहण के समय रखनी है। दोस्तों, ग्रहण के दौरान हमें कभी भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण के दौरान निकलने वाली हानिकारक किरणें आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं। इसके अलावा ग्रहण को खुली आंखों से देखना भी नहीं चाहिए। ग्रहण के दौरान किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए और ना ही ग्रहण के समय पैसों का लेन देन करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय भोजन बनाना या खाना भी नहीं चाहिए। इस समय पानी भी नहीं पीना चाहिए। हालांकि ये नियम बच्चे, बूढ़े और रोगी पर लागू नहीं होता है। इसके अलावा ग्रहण के समय मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दौरान जुआ नहीं खेलना चाहिए। ग्रहण के समय बाल खींचना, तेल मालिश करना, ब्रश करना भी मना होता है। दोस्तों, ग्रहण के समय कपड़े धोना, बर्तन धोना, कपड़े निचोड़ना आदि जैसे कार्य भी वर्जित होते हैं। ग्रहण के समय घर की साफ सफाई भी नहीं करनी चाहिए। ग्रहण के समय कोई भी शुभ और नया कार्य भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय कोई भी नया वस्त्र, नया वाहन या नई प्रॉपर्टी या किसी नए बिजनेस की शुरुआत भी नहीं करनी चाहिए। चलिए अब गर्भवती महिलाओं के बारे में जानते हैं कि सूर्य ग्रहण के समय उन्हें कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए। दोस्तों, गर्भवती को जो बात सबसे ज़्यादा ध्यान में रखनी है वह है ग्रहण के समय गर्भवती को कोई भी नुकीली या धारदार चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। उन्हें इस समय चाकू, कैंची, सुई, nail cutter, pen pencil, hair pin, safety pin या किसी भी लोहे की वस्तु को नहीं छूना है। इस समय आपको सब्जी या फल आदि भी नहीं काटने हैं। इस समय सिलाई, बुनाई, कढ़ाई भी नहीं करनी है। ऐसा करने से होने वाले शिशु को नुकसान पहुंचता है। दोस्तों, गर्भवती को ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए। इस समय सजना संवरना नहीं चाहिए। इस समय किसी भी तरह का योगा, एक्सरसाइज भी नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय सिर में तेल नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के समय गर्भवती को भगवान का ध्यान या मंत्रों का जाप करना चाहिए। आप ग्रहण के समय संतान गोपाल मंत्र का जाप कर सकती हैं या फिर किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ कर सकती हैं, जैसे रामायण, गीता, सुंदरकांड, दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकती हैं। चलिए अब जानते हैं कि ग्रहण के कुप्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को कौन से उपाय करने हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती आप ग्रहण लगने से पहले ही तुलसी की माला अपने गले में पहन लें। फिर जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो इस तुलसी की माला को किसी बहते हुए जल या नदी में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, ग्रहण लगने से पहले गर्भवती महिला को अपने पूरे पेट पर हल्दी या लाल चंदन का लेप लगा लेना चाहिए। इससे ग्रहण के दुष्प्रभाव से आपका बच्चा एकदम सुरक्षित रहेगा।
साथ ही ग्रहण के समय अपने पास एक नारियल भी जरूर रख लें। इससे वातावरण से निकलने वाली हानिकारक किरणों का असर आप पर या आपके होने वाले शिशु पर नहीं पड़ेगा। दोस्तों, जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो गर्भवती महिला को गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करना चाहिए। इससे ग्रहण का नकारात्मक असर दूर हो जाता है। और स्नान करने के बाद आप अपनी यथाशक्ति के अनुसार कुछ न कुछ दान भी अवश्य करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।